Hello dear students, we now study chapters for linear equation in two variables. बेटा इसकी MCQ'S जो इम्पोर्टेंट MCQ'S हैं देखते हैं आज हम इसका लेक्चर नंबर टू। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा the linear equations two x minus five y equal to seven has the linear equations two x minus five y equal to seven has A option a unique solutions, two solutions या C option infinite many solutions या नो सॉल्यूशन। बेटा जब कोई लीनियर इक्वेशन होती है और वो टू वेरिएबल की फॉर्म में होती है तो वी नो दैट आपको पता होना चाहिए कि यदि हम एक एक्स की वैल्यू रख रहे हैं तो वाई की वैल्यू जनरेट होती चली जाएगी। एक्स की मान लो वन रखेंगे तो वाई की कुछ और आएगी, टू रखेंगे, क्योंकि किसी भी टू वेरिएबल की फॉर्मेशन में आप एक वैल्यू को दूसरे वेरिएबल पे यदि आप डिपेंड करते हैं और उसकी में वैल्यू पुट करते चले जाते हैं तो अदर वैल्यूज भी इनफाइनाइट आएंगी, क्योंकि यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू क्या रख सकते हैं, इन्फिनेटिव रख सकते हैं, तो वाई की वैल्यू भी क्या आएंगी, इन्फिनेटिव आएंगी। इसलिए किसी भी टू वेरिएबल्स के लिए उनकी जो सॉल्यूशन होते हैं वो कैसे होते हैं, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा इसका, सी ऑप्शन इसका राइट होगा। The equations two x plus five y equal to seven has a unique solutions if x and y are कैसे होंगे बेटा, natural number, positive real number, real number या रेशनल नंबर। पहले फर्स्ट लेक्चर में बेटा मैंने आपको बताया भी था, यदि कोई दो नंबर्स हैं, कोई इक्वेशन है आपकी वो x plus b y equal to c की फॉर्मेशन में लिखी है और उनका यूनिक सॉल्यूशन हो तो वहाँ पे एक्स और वाई वेरिएबल्स को हम क्या कहेंगे, नेचुरल नंबर्स। तो इसका कौन सा ऑप्शन राइट होगा, A. If question number three, if brackets two comma zero एक आपको कोऑर्डिनेट दिया है, is a solution of the linear equations two x plus three y equal to k, then the value of k. बेटा यदि कोई इस इक्वेशंस का ये एक सॉल्यूशन आपको दिया हुआ है और हमें के की वैल्यू फाइंड करनी है, तो ये जो पॉइंट है ये इसको क्या करेगा बेटा, सेटिस्फाई, क्योंकि बिकॉज ये इसका एक रिजल्ट है। और सॉल्यूशंस क्या होता है बेटा, किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन वो होता है जो उसके रिजल्ट में उसे पुट करने पे उसकी लेफ्ट हैंड और राइट हैंड वैल्यूज बराबर आए। तो इसके लेफ्ट हैंड में यदि मैं ये एक्स और वाई की वैल्यू रखूँ, क्योंकि ये अभिशा क्या है एक्स तो टू है और ऑर्डिनेट वाई कितना है जीरो, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी है टू और वाई की वैल्यू कितनी है बेटा जीरो। तो यहाँ यदि मैं एक्स के प्लेस पे कितना रखूँ टू और वाई के प्लेस पे कितना रखूँ बेटा जीरो, तो वे क्या वैल्यू आ जाएगी, ये तो टू हो गया इंटू ये टू हो गया plus three into zero is equal to k, ये तो जीरो हो गया, two into two four equal to k, तो के की वैल्यू कितनी आ गई फोर, तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा इसका, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन यदि फोर की बात करें, the graph of the linear equations two x plus three y equal to six the cut the y axis at the point. इस आपसे क्वेश्चन में कहा है कि यदि ये वाई एक्सिस को कट कर रहा है, वाई एक्सिस वाले को क्या कर रहा है, कट कर रहा है, कौन सा ये वाला, तो आपको ये बताना है इसमें क्या पॉइंट ऑफ होंगे जब वाई एक्सिस को ये कट करेगा, two zero, zero three, three zero या जीरो टू। अब बेटा जब वाई एक्सिस को कट कर रहे हैं, वाई एक्सिस को क्या कर रहा है बेटा, कट कर रहा है, तो इसमें एक्स एक्सिस कोऑर्डिनेशन तो जीरो हो गया, तो ये तो कोऑर्डिनेट जीरो हो गया, बचा क्या बेटा, ये तो zero plus three y is equal to six.
That is three y is equal to six, three से सिक्स को डिवाइड किया तो वाई is equal to कितना आ गया बेटा? टू। जब वाई की वैल्यू टू और एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पे? X is equal to zero है, तो कोऑर्डिनेट क्या बना बेटा? जीरो टू। तो वाई एक्सिस को यदि कट कर रहा है तो उसके कोऑर्डिनेशन क्या होंगे? जीरो टू, क्योंकि जब हम टू एक्सिस की वैल्यू में ये एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे एक्स एक्सिस के लिए तो ये तो टर्म जीरो होगी, तो थ्री वाई बचेगा ओनली, ये रिजल्ट सिक्स के इक्वल आ जाएगा, तो थ्री वाई इक्वल टू कितना आ गया? सिक्स। थ्री से सिक्स को डिवाइड किया क्योंकि वाई के साथ थ्री का में है बेटा, मल्टीप्लाई में इधर ट्रांसपोज होगा तो डिवाइड में आ जाए थ्री टू जा सिक्स हो जाएंगे, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। तो कोऑर्डिनेट को कैसे लिखते हैं? पहले अभिशा की वैल्यू लिखते हैं, तो एक्स की वैल्यू है जीरो तो जीरो लिख दिया, फिर ऑर्डिनेट वैल्यू लिखते हैं टू ब्रैकेट्स के अंदर, तो जीरो टू क्या होगा? इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए। Next question number five, any point on the x axis is of the form. हमें ये बताना कि इसमें ऐसे कौन सा पॉइंट है जो एक्स एक्सिस की फॉर्मेशन में है। तो जब हम चेक करें तो बेटा एक्स वाई तो दोनों के लिए, एक्स के अभिशा भी है इसमें तो ऑर्डिनेट भी है, इसमें ऑर्डिनेट है, हमें तो एक्स एक्सिस का बताना है, इसमें भी दोनों है, लेकिन इसमें क्या एक्स एक्सिस और ऑर्डिनेट नहीं, तो इसलिए एक्स एक्सिस पूछा तो कौन सा ऑप्शन होगा इसमें? ये वाला। तो आपसे पूछा है पॉइंट एक्स एक्सिस के लिए कौन सी फॉर्म होगी, तो कौन सी फॉर्म होगी? X zero. Any point on the line y equal to x, जहाँ पे वाई इक्वल एक्स के हो तो ऐसी कौन सा रिजल्ट फॉर्मेशन है बेटा? इससे पहले लेक्चर फर्स्ट में भी आपको ये रिजल्ट दिया था कि जब y is equal to x है तो बहुत सारे पॉइंट दिए थे, हमें चेक करना था। तो इनमें कौन सा है बेटा? इसमें y इक्वल टू एक्स में इसमें दोनों इक्वल हैं, एक्स अभिशा और ऑर्डिनेट की वैल्यूज दोनों इक्वल हैं? नो। इसमें नो, इसमें नो, बट इसमें क्या है? दोनों इक्वल है, तो इसके लिए क्या है? X, x is equal to y का मतलब ये है कि बेटा यदि किसी कोऑर्डिनेट के बारे में फॉर्म में पूछा है तो उन दोनों में उनकी वैल्यूज आपस में क्या होनी चाहिए? Equal. Next question number seven, तो इसमें सिक्स वाले में कौन सा ऑप्शन राइट होगा इसका? A. Question seven, the equation of x axis is the form, जो एक्स एक्सिस की इक्वेशन है इनमें कौन सी फॉर्म है? इसमें भी आपसे एक्स एक्सिस ऑफ फॉर्मेशन पूछी थी, सेम क्वेश्चन है। तो एक्स एक्सिस के लिए इक्वेशन क्या होती है? वाई is equal to zero, और एक्स एक्स यदि यहाँ पे वाई एक्सिस पूछा तो x is equal to zero, तो ये जो x is equal to zero है ये तो किसके लिए होता है? वाई एक्सिस के लिए, और x is equal to zero ये एक्स एक्सिस के लिए, और आपसे किसमें पूछा? एक्स एक्सिस के लिए, तो कौन सा ऑप्शन राइट होगा इसका? बी। तो वाई इक्वल टू क्या होगा? जीरो। बेटा एक्स एक्सिस के लिए वाई इक्वल टू जीरो होता है और वाई एक्सिस के लिए x is equal to zero equation. तो एक्स एक्सिस की इक्वेशन जो होती है वो वाई इक्वल जीरो होगा और वाई एक्सिस की equation x equal to zero होगा। बस ये ध्यान रखो, जब एक्स एक्सिस की पूछे तो just opposite y equal to zero, और यदि वाई एक्सिस की पूछता है तो x is equal to zero. Next question number eight, the graph of y is equal to six is a line. तो इसमें फोर ऑप्शन दिए हैं, इनमें से आपको ये बताना है कौन सा स्टेटमेंट राइट है। Parallel to x axis at a distance of six unit from the origin, y equal to six के लिए। Parallel to y axis at a distance six unit from to the origin, making an intercept six on the x axis या making an intercept six on the both axis. बेटा क्या ये दोनों बोथ एक्सिस पे होगा? क्या इसमें एक्स है? नो, तो ये तो नहीं हो सकता। इंटरसेप्टेड कर रहे हैं एक्स एक्सिस को, एक्स एक्सिस को इंटरसेप्टेड नहीं, एक्स एक्सिस को तो नहीं कर रहा बेटा, ये तो y is equal to six है, तो ये भी रॉन्ग है। ओरिजिन से वाई एक्सिस से डिस्टेंस अबाउट टू पैरेलल, नहीं, जब कोई लाइन वाई में होती है तो एक्स के पैरेलल होती है, ना कि वाई के पैरेलल। तो कौन सा ऑप्शन राइट है इसमें? ये बेटा मैंने आपको नेक्स्ट में बताया था कि यदि कोई लाइन है और आप इसके अबाउट खींच रहे हैं, ये आपका एक्स एक्सिस है, तो डिस्टेंस यदि आप वाई पे रोटेट करेंगे तो वाई पे यदि दूरी चलेगी, यदि हम एक्स के अबाउट पैरेलल करें और वाई की दूरी है, अब जैसे वाई की वैल्यू है तो ये किसके अबाउट पैरेलल होगी? एक्स के पैरेलल, क्योंकि वाई के सिक्स हैं तो ये सिक्स यदि आप ऊपर वाई एक्सिस पे रोटेट कर रहे हैं, ये वाई एक्सिस पे चल रहे हैं ऊपर वाई की तरफ, तो अबाउट टू पैरेलल तो किसके लिए होगी ये? एक्स के लिए। और यदि आप एक्स पे डिस्टेंस चलेंगे, कवर डिस्टेंस एक्स पे करेंगे एक्स एक्सिस पे, तो अबाउट पैरेलल किसकी होगी? वाई के। जब पैरेलल की कंडीशन होती है तो जस्ट अपोजिट होता है, यदि एक्स एक्सिस के लिए तो डिस्टेंस वाई की रोटेट होगी, और जब वाई एक्सिस के अबाउट पैरेलल है तो डिस्टेंस एक्स के लिए कवर होगी। जब वाई एक्सिस है, जब हमारे लिए वाई एक्सिस है तो एक्स is equal to होगा हमारे लिए रिजल्टेंट, जो भी डिस्टेंस कवर होगी, और जब वाई एक्सिस पैरेलल है तो एक्स के लिए, और जब एक्स एक्सिस है तो वाई के लिए। अब जैसे यहाँ पे वाई इक्वल टू सिक्स है तो ये क्या होगा? ये एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी, जो डिस्टेंस ओरिजिन से होगी, तो इसके लिए ऑप्शन ये क्या होगा बेटा इसका right. If a linear equations has the solution of ये, ये कुछ पॉइंट्स दिए हैं और हमें ये चेक करके बताना है इसके लिए कि ये कौन सी इक्वेशंस का सॉल्यूशन होगा। यहाँ आपके ऑप्शन दिए हुए हैं y minus x is equal to zero, x plus y is equal to zero, minus two x plus y is equal to zero, minus x plus two y is equal to zero. तो जो भी ये कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं इन कोऑर्डिनेट्स को हम इसमें पुट करते हैं। जब पुट करते हैं चेक करते हैं कि ये किसमें सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो इसका ये जो बी ऑप्शन है x plus y is equal to zero, इसके लिए सभी पॉइंट सेटिस्फाइड करेंगे। क्यों? क्योंकि जो इसका फर्स्ट पॉइंट ऑफ व्यू है ये आपको दिया माइनस टू टू, तो एक्स की वैल्यू माइनस के टू है, वाई की वैल्यू टू है, जीरो जीरो और टू माइनस टू इसमें पुट कर रहे हैं। जब हमने यहाँ टू और माइनस टू रखा, माइनस के टू प्लस टू, तो ये भी जीरो, जीरो प्लस जीरो तो जीरो हो गया, और that is दोनों में टू और माइनस टू रखा तो भी जीरो, that is तो इस पॉइंट के लिए, इस इक्वेशन के लिए आपको सेटिस्फाई है, बाकी ये जरूरी नहीं है सभी के लिए। आफ्टर ऑल इनमें से सिर्फ ये इक्वेशन हमारी राइट है, क्योंकि ये यही वो कंडीशन है जिसके लिए तीनों पॉइंट्स कोऑर्डिनेट सेटिस्फाई कर रहे हैं। Next question ten, the positive solution of the equation a x plus b y plus c is equal to zero always lies in the conditions. बेटा इसमें ये पूछा है कि जो इक्वेशन है यदि पॉजिटिव सॉल्यूशंस के लिए तो ये किसमें लाइज करेगी, तो जब दोनों पॉजिटिव के लिए होते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव के लिए होते हैं तो किसमें लाइज करती है बेटा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी। The graph of linear equation two x plus three y equal to six, question eleven है कि हमें लीनियर इक्वेशन में यदि हम इसे ग्राफ में ड्रॉ करें is a line which meet x axis at the point, तो ये किस पॉइंट पे मिलेंगे? जब मैं इसके लिए कर रहा हूँ तो मैंने एलिमिनेशन थ्री वाई को करा तो two x is equal to six, जब मैं इसको एलिमिनेशन कर देता हूँ और इससे इसके इक्वल रखूंगा तो टू से सिक्स डिवाइडेड होगा तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास थ्री, और जब इसे इसके इक्वल रखूंगा तो इसके लिए कॉन्टिनेंट, लेकिन वो पूछा है सिर्फ मीट एक्स एक्सिस पे किसके लिए होगी, तो एक्स एक्सिस पे यदि पूछा है आपसे तो क्या करेंगे बेटा, जब आपसे एक्स एक्सिस के लिए पूछा है आप वाई की क्वांटिटी तो जीरो ले लेंगे, आपने इस वैल्यू को तो क्या ले दिया इसके लिए जीरो ले दिया वाई की वैल्यू को, और एक्स की वैल्यू आप फाइंड कर रहे हैं तो two x is equal to six divided by तो एक्स is equal to कितना आ गया थ्री, तो एक्स एक्सिस के लिए वाई तो जीरो लिया, एक्स थ्री लिया तो कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा आपका थ्री जीरो। ये ध्यान रखना है कि आपसे किस एक्सिस के लिए कह रहा है, वो कह रहा है meet the x axis, x axis पे पूछा है, दोनों एक्सिस के नहीं, नहीं का सिर्फ एक्स एक्सिस पे कंडीशन पूछ रहा है। जब एक्स एक्सिस के लिए पूछ रहे हैं तो आप वाई की वैल्यू को जीरो रख देंगे, और यदि आपसे वाई एक्सिस पूछता तो आप एक्स की वैल्यू को जीरो रख देते। हमने यहाँ पे y value equal to zero रख दी तो ये तो टर्म जीरो होगी, तो टू एक्स बराबर किसके आ गया, सिक्स के। वहां से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर ली जो कितनी आ गई, थ्री। जब एक्स की वैल्यू थ्री आ गई तो कोऑर्डिनेट क्या लिखा जाता है, पहले अभिशा फिर ऑर्डिनेट। यहाँ पे ये थ्री वैल्यू जो ये जीरो है बेटा। सेम फिर से question number twelve, the graph of linear equation y equal to x है पासिंग थ्रू द पॉइंट, इनमें से कौन से पॉइंट से पास आउट होगी, तो इनमें वो दो दोनों की वैल्यू देखनी है जो दोनों के लिए सेम है जो, तो ये दोनों सेम है, नो, एक पॉजिटिव नेगेटिव, ये सेम है, नो, ये भी नहीं, ये नो, तो कौन सा ऑप्शन में सेम है जे, सी वाले पोर्शन में, क्योंकि दोनों एक्स एंड वाई इक्वल है, तो ये वो पॉइंट है जो दोनों के लिए वाई इक्वल टू एक्स के लिए पास आउट है। How many linear equation in x and y can be satisfied by x is equal to one and y is equal to two, only one, two, infinite. कोई भी इक्वेशन है, कोई भी दो पॉइंट है और उसके लिए आप, आप कहें कि एक्स वाई में कोई लीनियर इक्वेशन बनाओ, कितनी लीनियर इक्वेशन बना सकते हैं, तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं बेटा, इनफाइनाइट लीनियर इक्वेशन शो करके दिखा सकते हैं। देख लीजिए आप x plus y equal to भी कह सकते हैं, एक्स प्लस वाई और दोनों को एडिट करो तो x plus y equal to three, ऐसी बहुत सारी आप लीनियर इक्वेशन बना सकते हैं बेटा। यदि कोई भी आपको एक सॉल्यूशन दे दे और मैं आपसे ये कहूँ कि ये कोई पॉइंट है और इस पॉइंट की वैल्यू जो यहाँ पे ये पॉइंट है ये वन और टू है, तो आप इससे कितनी लाइन पास आउट कर सकते हैं, ऐसे इनफाइनाइट कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो किसी भी दैट इज ये सिंगल पॉइंट है तो सिंगल पॉइंट से तो बहुत सारी इनफाइनाइट लाइन पास आउट हो सकती हैं। ये आपको कंडीशन बताई भी जाती है बेटा कि किसी भी सिंगल पॉइंट से कितनी, तो ये आपका वो कोऑर्डिनेट है जिससे आप एक्स इक्वल टू वाई, इनसे यदि कोई पॉइंट है ये करें, लेट मान लीजिए ये कोई पॉइंट है तो इससे आप इनफाइनाइट लाइन पास आउट कर सकते हैं। Next question fourteen, the point of the form A always is lies, अभी कहा था आपके उल्टा पूछ लिया, पहले तो क्या था y is equal to x के लिए, आपके इसमें जस्ट कह दिया ये कोई पॉइंटेशन तो उसके लिए क्या होगा, क्या होगा बेटा, दोनों आपस में इक्वल होंगे, तो on the line y is equal to x, तो ये आपस में इक्वल होंगे। Next question fifteen, the point of the form a minus e is always lies on, जब एक पॉजिटिव अभी सा पॉजिटिव और ये क्या हो बेटा नेगेटिव ऑर्डिनेट, तो in always is lies in, इस कंडीशन में क्या कंडीशन होगी, जब हमारे पास x की वैल्यू तो पॉजिटिव है और y की निगेटिव है तो माइनस निगेटिव इधर ले आई तो कौन सी पॉसिबिलिटी हो जाएगी, x plus y equal to zero. देख लीजिए यदि मान लीजिए मैं a की वैल्यू को टू कह रहा हूँ, इसे माइनस टू कह रहा हूँ, तो टू और यहाँ पे माइनस टू, तो दोनों का रिजल्टेंट क्या आ जाएगा जीरो, तो कौन सा राइट होगा, डी ऑप्शन, तो इसका डी ऑप्शन राइट होगा। तो बेटा इस तरीके से इस चैप्टर की MCQ'S की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Okay, best of luck.